गीता के दसवें अध्याय के पैंतीसवें श्लोक में भगवान कृष्ण जब अपनी विभूतियों का वर्णन कर रहे होते हैं कि मैं किस किस जगह पर मुझे पाया जाता है या किस किस रूप में मैं मिलता हूं, तो उसमें कहते हैं वृत्साम तथा सामानाम, जैसे सामवेद में मैं वृत्साम हूं, गायत्री छंदास्य से, गायत्री मंत्र में छंदों में गायत्री हूं, मासानाम मार्गशीर्षो, महीनों में मैं माघशीर्ष हूं, मासों में मैं माघशीर्ष हूं, ऋतुनाम कुसुमाकर, ऋतुओं में मैं वसंत हूं। यानी गीता में भी बसंत ऋतु की महिमा कही गई और भगवान इसे अपना ही रूप कहते हैं। और हो भी क्यों ना, कहा जाता है कि ब्रह्मा जी ने जब सृष्टि की रचना की तो उन्होंने देखा सब तरफ मौन ही मौन है, व्यक्ति तो हैं पर कोई बोल नहीं रहा। Imagine a situation where everybody is sitting but nobody is able to speak or nobody is speaking or nobody knows how to speak. And then Brahma ji अपनी एक मीटिंग बुलाते हैं और फिर मां सरस्वती का उद्भव होता है। फिर मां सरस्वती सबकी वाणी में विराजमान होती हैं और हमें सबको वाणी का ज्ञान, विद्या का ज्ञान, कला का ज्ञान, संस्कृति का ज्ञान सब मां शारदा से, मां सरस्वती से हमें मिलता है। और इसीलिए क्योंकि एक हमारे यहाँ पर ही अज्ञान कहा गया, शब्द अज्ञान का प्रयोग किया, अन्यथा आप ज्यूज या क्रिश्चियंस को देखेंगे तो वो अज्ञानता की बजाय पापी शब्द का उपयोग करते हैं। हमारे यहाँ पर अज्ञान की बात कही गई और अज्ञान को मिटाने का काम मां सरस्वती करती है। और भगवान कृष्ण जिन श्लोकों की हमने आज चर्चा करनी थी, इक्यावन, बावन, तिरपन, चौवन, उसमें जितने भी रास्ते बताते हैं भगवान को पाने के, यानी अंधकार को मिटाने के वो रास्ते। और यदि हम एक कमरे में हैं जिसमें अंधकार है, चारों तरफ खिड़कियां हैं, हम कोई भी खिड़की खोल दें तो वो अंधकार मिट जाता है। ऐसे ही भगवान कृष्ण जिन श्लोकों की हमने आज चर्चा करनी थी, जो हम अगली बार करेंगे, वो भी सभी खिड़कियां हैं उस अंधकार को मिटाने की। और मां सरस्वती हमारे अंधकार को, हमारे अज्ञान को मिटाने का काम करती है और हमें स्वर देने का काम, वाणी देने का काम और कला देने का काम मां सरस्वती करती है। हमारे यहाँ अनेक कथाएं हैं कि Vasant Panchami क्यों मनाई जाती है और किसकी याद में मनाई जाती है। सबसे पौराणिक कथा त्रेता युग में मिलती है, जब राम शबरी के आश्रम में गए और कहते हैं कि शबरी की बरसों बरस की इंतजार के बाद जिस दिन राम शबरी के यहाँ गए वो Vasant Panchami का दिन था, जिस दिन राम ने शबरी के जूठे बेर खाए। और कहा जाता है कि आज भी गुजरात के डोंग जिले में एक शिला है जिस पर ऐसा माना जाता है कि जब शबरी ने बेर खिलाए तो भगवान राम बैठे थे और उस शिला का पूजन भी Vasant Panchami के दिन किया जाता है। ये कथा हमें त्रेता युग से मिलती है जब राम यहाँ पर थे। हमारे इतिहास में पृथ्वीराज चौहान का नाम आप सब लोगों ने सुना होगा। पृथ्वीराज चौहान जिसने मोहम्मद गौरी को 16 बार हराया, परंतु अंततः अपनों के धोखे से ही गौरी से पकड़ा गया और गौरी उसे पकड़कर अफगानिस्तान ले गया, जहां पर उनकी आंखें निकाल दी। परंतु मारने से पहले गौरी ने यह कहा आंखें निकालने के बाद कि पृथ्वीराज चौहान, तू सुना है शब्दों के बाण बहुत चला, शब्दों, शब्द भेदी बाण तू बहुत चलाता है, यानी शब्द सुनकर, आवाज सुनकर तू बाण खूब अच्छे चलाता है और तेरा निशाना अचूक है। आज हमें भी उस करामात को दिखा। और कहते हैं पृथ्वीराज चौहान के साथ उसका मित्र कवि और साहित्यकार चंदर बरदोई भी था। तो चंदर बरदोई ने तब जब मौका दिया गया पृथ्वीराज चौहान को बाण चलाने का, तो उसने कहा इशारा करके, चार बांस चौबीस गज चार उंगल प्रमाण, तापे बैठा सुल्तान मत चूके चौहान। इतना संकेत दिया, ताली बजाई और पृथ्वीराज चौहान ने जो तीर चलाया वो मोहम्मद गौरी की छाती में लगा। और इससे पहले के दोनों पकड़े जाते, पृथ्वीराज चौहान और चंद्र बरदाई, उन्हें पता था कि हम यहां से भाग तो नहीं पाएंगे, तो दोनों ने एक दूसरे को कटार मारकर, एक दूसरे के पेट में तलवार घोंपकर एक दूसरे को मार लिया, यानी आत्महत्या कर ली। ऐसा इतिहास, ऐसे वीर का इतिहास और ऐसे वीर कवि का इतिहास जिसने मोहम्मद गौरी की सभा में पृथ्वीराज चौहान को यह संकेत दिया कि गौरी कहां पर बैठा है और तू कहां पर तीर चलाता कि वो मारा जाए, ये भी घटना Vasant Panchami के दिन हुई। और सबसे बड़ी बात, जो मेला आज भी लाहौर में भी लगता है, पंजाब में भी लगता है, वीर हकीकत की याद में।
वीर हकीकत तेरह वर्ष का एक छोटा सा बालक था, जिसके स्कूल में थोड़ी सी झड़प हुई। मुस्लिम लड़कों ने देवी माँ को गाली दी तो हकीकत से रुका नहीं गया, उसने भी बीबी फातिमा को गाली दी। हकीकत को गाली दी गई, किसी ने सुनवाई नहीं की, परंतु हकीकत ने गाली दी, इसकी सुनवाई काजी तक पहुँच गई। काजी ने कहा कि तूने बीबी फातिमा को गाली दी है, या तो तू धर्म परिवर्तन कर ले, या तो तू मुसलमान हो जा, और या जल्लाद को आदेश दिया कि इसकी गर्दन काट दी जाए। वीर हकीकत ने धर्म पर अपने बलिदान को देना सर्वोपरि समझा। वीर हकीकत बलिदान देने को तैयार है, उसकी गर्दन पत्थर पर रख दी गई और जैसे ही जल्लाद ने तलवार उठाई तो उसकी कोमल सी गर्दन को देखकर जल्लाद के हाथ कांप गए और उसकी तलवार नीचे गिर गई। वीर हकीकत ने वो तलवार उठाकर उस जल्लाद को दी और कहा कि ए जल्लाद, जब अपना फर्ज निभाते हुए, जब अपना कर्म करते हुए, जब अपने धर्म को निभाते हुए मेरे बालक की गर्दन नहीं कांपी तो अपना कर्म करते हुए तेरे हाथ क्यों कांप रहे हैं? तू भी अपना कर्म कर, मैं अपना कर्म कर रहा हूं। ये उस वीर हकीकत की प्रेरणा है, उस बालक की प्रेरणा है जो तेरह वर्ष का बालक था, जिसने जल्लाद को तलवार दी कि तू भी अपना कर्म कर और ये गीता के बिना कोई उपदेश हो नहीं सकता। और वीर हकीकत की मां भी गीता पढ़ती थी, रामायण पढ़ती थी, महाभारत पढ़ती थी और उसकी कहानियां हकीकत को सुनाती थी, जिसके कारण हकीकत में ये निर्भीकता आई, ये साहस आया कि वो अपने धर्म पर, अपनी कौम पर अपनी कुर्बानी दे सके। और ये दिन भी Vasant Panchami का था। Vasant Panchami को हम याद करते हैं वीर हकीकत के बलिदान। और इसी Vasant Panchami के दिन जब आप देखें, हमने पिछली बार गीता और स्वतंत्रता संग्राम में गीता के महत्व को जब हमने डिस्कस किया था, उस समय अठारह सौ सत्तावन के स्वाधीनता संग्राम की मैंने बात की थी। अठारह सौ सत्तावन के बाद एक कूका आंदोलन पंजाब में खड़ा हुआ। नामधारियों का यह आंदोलन था, गो रक्षा इनका मुख्य उद्देश्य था और सात लाख की सेना इन लोगों ने खड़ी की। परंतु एक दिन एक कूका को पकड़कर, जो नामधारी संप्रदाय के हैं, अंग्रेजों ने गोमांस उसके मुंह में ठूस दिया और उसके बाद आपस में युद्ध हुआ, कूका पकड़े गए, अट्ठासठ कूकाओं को अंग्रेजों ने पकड़ा, उनमें से पचास को तोप के मुंह पर, जिसमें से उनचास को एक बार में और एक बच्चा बचा, उसकी बात मैं अभी आपको बताऊंगा, और अठारह को अगले दिन फांसी दी गई। परंतु इन उनचास लोगों को जमा एक बच्चे को, जिनको तोप के मुंह पर रखकर मलेर कोटला में उड़ाया गया, वो दिन भी बसंत पंचमी का था। और उन पचास में भी एक छोटा बालक था जिसका नाम बिशन सिंह था। और बिशन सिंह से ये कहा गया कि तू तो छोटा बच्चा है, तेरा कोई कसूर नहीं है, तुझे छोड़ देंगे, परंतु तू ये कह कि मेरे गुरु रामधारी सिंह कूका गद्दार हैं, मेरा धर्म खराब है। परंतु उस छोटे से बच्चे बिशन सिंह ने कोवेन, जो जनरल था उस समय, जो लीड कर रहा था अंग्रेजों की सेना को, उसकी दाढ़ी पकड़कर कहा, मेरा गुरु जिंदाबाद, मेरा धर्म जिंदाबाद। और ये घटना भी बसंत पंचमी के दिन हुई। यानी कूका आंदोलन को भी जो शहादत मिली वो बसंत पंचमी के दिन मिली। यह है शहीदों का इतिहास जो बसंत पंचमी के साथ जुड़ा हुआ है। और सिखों के संप्रदाय में कहा जाता है कि गुरु गोबिंद सिंह की एक शादी भी बसंत पंचमी के दिन हुई थी। और हम लोग पढ़ते हैं कि कहाँ राजा भोज, कहाँ गंगू तेली। राजा भोज का जन्म दिवस भी बसंत पंचमी के दिन है। और गंगू तेली का भी मैं बता दूं, ये एक आदमी नहीं है कि गंगू और तेली का, तेली का नाम गंगू था, ये दो राजा थे, एक गांगे और एक तेलंग। इन दोनों को राजा भोज ने बसंत पंचमी के दिन ही हराया था और राजा भोज का जन्म भी बसंत पंचमी के दिन हुआ था। ये बसंत पंचमी के साथ राजा भोज जैसे जो एक बहुत बड़ा कला का पारखी था, जो एक बहुत बड़ा भारतीय संस्कृति का रक्षक था और जिसने अनेकों ऐसी संस्थाएं खोली जिसमें बच्चे कला और संस्कृति को सीख सकें, ऐसे राजा भोज का जन्म भी बसंत पंचमी के दिन हुआ था। और कहा जाता है कि कालिदास, जो दुनिया के सबसे बड़े विद्वान गिने गए, पहले मूर्ख थे, एक विदुषी विद्योत्तमा से किसी ढंग से शादी करा दी गई, वो एक लंबी कथा है। परंतु कालिदास जब ज्ञान को प्राप्त हुए तो कालिदास ने मेघदूत और शकुंतलम जैसे नाटक भी लिखे। और जब इतने बड़े व्यक्ति कार्य करता है तो अहंकार उसमें आ ही जाता है। और कहते हैं कि एक दिन कालिदास किसी जंगल से गुजर रहे थे, प्यास लगी, देखा पास में कुआं है, कुएं पर एक पनिहारन खड़ी थी, तो पनिहारन से कहा कि तू मुझे पानी पिला दे।
तो पनिहारन ने कहा, मैं तो तुम्हें जानती नहीं। कालिदास को तो ठेस पहुंची कि तू इतना महान विद्वान कालिदास और ये तेरे को जानती नहीं। उसने कहा, आप अपना परिचय दे देंगे तो अच्छा रहेगा। तो कालिदास ने कहा कि मैं मेहमान, मैं अतिथि। तो उस पनिहारन ने कहा कि देखो, अतिथि तो इस दुनिया में केवल धन और यौवन होते हैं, धन और यौवन से बड़ा अतिथि कोई नहीं, तुम अपना परिचय कुछ और दो। तो कालिदास ने कहा, मैं हठी। तो उस पनिहारन ने कहा कि देखो, हठ तो इस पूरी मानवता में केवल बाल और नाखूनों का होता है, यानी हेयर एंड नेल्स। जितने मर्जी काटते जाओ फिर भी उगते चले जाते हैं, उनसे बड़ा हठी तो कोई हो नहीं सकता। अब कालिदास फिर सोचे, उसने कहा भी और कोई परिचय दे। तो कालिदास ने कहा कि मैं सहनशील। तो उसने कहा सहनशीलता तो सिर्फ पृथ्वी और पेड़ों में हो सकती है। पृथ्वी हम सब पापियों का भी बोझ धारण करती है, हमारे पापों का भी बोझ धारण करती है, और पेड़ पर यदि पत्थर भी मारो तो पेड़ हमें मीठे फल देते हैं। कालिदास फिर झुके, उसने कहा कुछ और परिचय दो। तो कालिदास ने कहा कि मैं मूर्ख। अल्टीमेटली आदमी जब कोई जवाब ना चल रहा हो तो कहे तू मेरे को मूर्ख समझ ले, मैं मूर्ख। तो उस पनिहारन ने कहा देख मूर्ख तो दो ही व्यक्ति हैं यहाँ पर, एक यहाँ का राजा और दूसरे यहाँ के दरबारी जो सारा दिन राजा की प्रशंसा करते हैं, और राजा इस प्रशंसा में आकर अपने आप को पता नहीं क्या समझता है और कभी भी प्रजा की भलाई के कार्य नहीं करता। जब कालिदास ने ये सब बातें सुनी कि तेरे कोई भी जवाब ठीक नहीं बैठ रहा, तो कालिदास समझ गए कि ये पनिहारन नहीं कुछ और है। तो फट से माथा झुकाया, पांव में गिरे और कहा कि माँ मुझे आशीर्वाद दो, तुम कौन हो? तो तब वो जो पनिहारन थी वो माँ सरस्वती के भेष में थी। पनिहारन ने सिर पर हाथ रखा और कहा कि तू ज्ञानी तो जरूर है, परंतु अपने ज्ञान का अहंकार मत कर। और ये घटना भी Vasant Panchami के दिन हुई, यानी कालिदास के अहंकार को भी Vasant Panchami के दिन तोड़ा गया। और ये महान, और कहते हैं उसके बाद की कालिदास की जितनी भी रचनाएं हैं, यदि आप पढ़ें इस इंसिडेंट से पहले और इस इंसिडेंस के बाद, उनमें डेफिनेटली जमीन आसमान का फर्क है। और वो कथाएं वो प्रभु के लिए लिखी गई, वो उस परमपिता के लिए लिखी गई और उसकी प्रशंसा में वो गीत गाए गए। और जब मैं उस प्रभु के और प्रशंसा के गीत गाने की बात करता हूं तो हम कैसे भूल सकते हैं निजामुद्दीन औलिया और मोइनुद्दीन चिश्ती को भी, अमीर खुसरो को भी।
निजामुद्दीन औलिया की मज़ार पर भी, जो निजामुद्दीन दिल्ली में है, बसंत पंचमी के दिन पीले फूल चढ़ाए जाते हैं, रोशनी की जाती है। और निजामुद्दीन औलिया और अमीर खुसरो का भी संबंध कहा जाता है कि बसंत पंचमी से खूब है। दोनों एक दूसरे के ऐसे गुरु और शिष्य, जिसका कोई सानी दुनिया में बहुत कम मिलते हैं ऐसे गुरु और शिष्य। क्यों मिलते हैं इसकी भी बाद में मैं छोटी सी चर्चा करूंगा, परंतु अब जो मैं बात कहना चाहता हूं कि निजामुद्दीन औलिया और अमीर खुसरो दोनों अपने समय के पहुंचे हुए सूफी संत थे। अमीर खुसरो तो राज दरबार में रहते थे, निजामुद्दीन औलिया मस्त फक्कड़ जंगलों में रहते थे। एक दिन जो जलालुद्दीन उस समय का राजा था, उसने कहा कि मैं तुम्हारे गुरु निजामुद्दीन से मिलने चलना चाहता हूं, तुम समय तय करो और उन्हें बताना नहीं। परंतु अमीर खुसरो ने सोचा कि यदि मैं निजामुद्दीन जी को बताऊंगा नहीं कि आज जलालुद्दीन आएंगे आपकी कथा को सुनने या आपके गायन को सुनने, तो अच्छी बात नहीं है। खुसरो ने जलालुद्दीन को बता दिया, खुसरो ने निजामुद्दीन को बता दिया कि आज जलालुद्दीन राजा आपके यहाँ दरबार में आएंगे। तो निजामुद्दीन वो स्थान छोड़कर कहीं दूसरे स्थान पर चले गए। तो जलालुद्दीन जो राजा था वो समझ गया कि अमीर खुसरो ने कोई ना कोई शरारत तो की है। उसने खुसरो से पूछा कि तूने अपने गुरु को क्यों बता दिया? तो खुसरो ने कहा कि देखो, तुम्हारे साथ दगा देने का मतलब एक है कि मेरी जान को खतरा था, परंतु यदि मैं अपने गुरु को धोखा देता तो वो खतरा मेरे ईमान का था। तो मैंने अपने ईमान को जान से ऊपर चुना। ये घटना भी बसंत पंचमी के दिन घटी। ये निजामुद्दीन औलिया और अमीर खुसरो की कहानी है, जो जिनका संबंध बसंत पंचमी से। और ऐसा कहा जाता है कि निजामुद्दीन औलिया ने जब अपने प्राण छोड़े उस समय अमीर खुसरो कलकत्ता की साइड पर थे, और जब तक वापस आए और जैसे ही मजार पर आकर माथा टेका, उसी मजार में खुसरो भी समा गए। ऐसा कहा जाता है कि निजामुद्दीन और खुसरो फिर दोनों की समाध एक बनी, और ऐसी एक ही समाध है जहां पर दोनों गुरु और शिष्य को इकट्ठे दफनाया गया। ऐसा निजामुद्दीन औलिया और अमीर खुसरो की कथा बताती है। और इस दिन कितनी पतंगबाजी की जाती है, पूरे लाहौर से लेकर हिंदुस्तान और इवन बाली तक, you know Indonesia बाली तक भी लोग पतंगें उड़ाते हैं। और पतंग भी ऐसे नहीं कि पतंग उड़ाने के लिए उड़ाते हैं, पतंग के बारे में भी ये कहा जाता है, वीर हकीकत जिसकी मैंने कथा आपको सुनाई, कि उसका सिर जब जल्लाद ने काटा तो वो सिर नीचे की बजाय ऊपर की तरफ चला गया, और उस सिर के ऊपर जाने की याद में पतंग रूपी चीजें लोगों ने उड़ाने शुरू की, और that is how kite flying came to be associated with Basant Panchami. ये बसंत पंचमी का इतिहास है वीर हकीकत को याद करने का कि यहाँ पर पतंगें भी उड़ाई जाती हैं, वो भी उस वीर की याद में जिसका सिर, क्योंकि उसने धर्म पर वारा था, अपनी मातृभूमि पर वारा था, अपनी कौम पर वारा था, तो ऐसा सिर भी धरती पर न रहकर आकाश की तरफ गया। और सबसे बड़ा प्रसंग जो बसंत ऋतु के साथ जुड़ा है और बसंत जिसके लिए हम कहते हैं कामदेव, जिनको हम सब लोग बड़े अच्छे से परिचित हैं, कामदेव और रति। कामदेव को भस्म भी भोले शंकर ने बसंत के दिन किया था। ऐसा कहा जाता है उत्तराखंड में एक गोपेश्वर महादेव है, वहां पर भोले शंकर अपनी तपस्या में लीन थे और इधर पार्वती शिवजी को पाना चाहती थी, उनसे ब्याह रचाना चाहती थी, उसने अपनी तपस्या पूर्ण कर ली थी, परंतु प्रपोजल तो तब मिले ना शिवाजी को जब तपस्या से हटे, तब उनकी तपस्या को भंग कैसे किया जाए। तो तब मां पार्वती ने कामदेव की ड्यूटी लगाई कि तू ऐसा कर। और कामदेव ने जब भोले शंकर की तपस्या को भंग करना चाहा तो भोले शंकर की तीसरी आंख खुली और कामदेव उस तीसरी आंख में भस्म हो गए, और वो भस्म होने का स्थान भी गोपेश्वर में है। यानी कामदेव को भस्म करने का काम भी भोले शंकर ने इसी दिन किया था। परंतु आगे फिर लंबी कथा है कि कामदेव और रति कैसे मिले। रति कामदेव की पत्नी थी, और ये एक ऐसी कथा है जो समाप्त नहीं होने वाली, परंतु कामदेव का प्रभाव इस ऋतु में, बसंत ऋतु में देखने को मिलता है। और बसंत पंचमी पर पूरे यौवन पर सब कुछ है, ये कामदेव की कृपा से। एक कथा जो और जुड़ी है इस बसंत पंचमी के साथ, वो भगवान कृष्ण के बेटे थे प्रद्युमन, प्रद्युमन के बेटे थे अनिरुद्ध, यानी अनिरुद्ध जो भगवान कृष्ण के बेटे पोते थे, और अनिरुद्ध जो भगवान, जो प्रद्युमन जो भगवान कृष्ण के बेटे थे, भगवान कृष्ण के बेटे प्रद्युमन को कामदेव का रूप ही माना जाता। और अनिरुद्ध जो उनसे पैदा हुआ वो भी कहते हैं इतना सुंदर था कि बाणासुर की बेटी ऊखा, जिसके नाम पर ऊखा मठ है, यदि आप लोग थोड़े से भी परिचित होंगे तो केदारनाथ और बद्रीनाथ छह महीने के लिए वहां के विग्रह नीचे लाए जाते हैं।
बद्रीनाथ का विग्रह जोशी मठ में लाया जाता है, केदारनाथ का विग्रह ऊखा मठ, जो उषा जिसकी मैं कथा आपको बता रहा हूं उसके नाम से प्रसिद्ध है, वहां पर लाकर रखे जाते हैं। और ऊखा कहते हैं कि उसने सपने में अनिरुद्ध को देखा और उसकी एक सहेली थी चित्रलेखा, जिस पर मां सरस्वती की कृपा थी कि कोई उसे डिस्क्रिप्शन बता दे तो उसका चित्र बना देती थी। ऊखा ने चित्रलेखा को एक डिस्क्रिप्शन बताया कि ऐसे ऐसे लड़के से मुझे प्रेम हो गया। चित्रलेखा ने उसका चित्र बनाया तो उसने कहा हाँ यही है। तो उसको पता लगा कि ये तो भगवान कृष्ण का पोता अनिरुद्ध है। तो चित्रलेखा उस सोते अनिरुद्ध को द्वारका से उठाकर ऊखा मठ में ले आई, जहां पर दोनों का विवाह कराया गया और वो विवाह भी अनिरुद्ध का और ऊखा का Vasant Panchami के दिन हुआ। और बाद में भगवान कृष्ण की और शिवजी की सेना का युद्ध हुआ। वो आगे दोबारा एक लंबी कथा है, परंतु कथा ये है कि अनिरुद्ध और ऊखा का शादी भी इस दिन Vasant Panchami के दिन की गई, जो Vasant Panchami के साथ कथा हमारे पुराणों से जुड़ी है। सर छोटू राम जो किसानों के नेता थे, उनका जन्म दिवस भी Vasant Panchami के दिन मनाया जाता है। हरियाणा में खास तौर पर, पंजाब में भी उतने ही जोर शोर से किसान लोग छोटू राम जी का जन्म दिवस जो Vasant Panchami के दिन पड़ता है उसको मनाते हैं। अनेकों अनेकों ऐसी घटनाएं इस पर्व के साथ जुड़ी हैं। ये पर्व हमें एक नया उत्साह, एक नई उमंग, एक नई सोच देने का पर्व है। और हो भी क्यों ना, क्योंकि इसी वसंत में हर चीज अपने यौवन पर है। प्रकृति भी यौवन पर है, प्रवृत्ति भी हमारी यौवन पर है। प्रकृति सब तरफ से पीली, इसलिए पीला रंग इंपॉर्टेंट माना जाता है, क्योंकि पीला रंग आभा का प्रतीक है, चढ़ते सूरज का प्रतीक है। इसलिए पीला सब कुछ उस दिन महत्वपूर्ण हो जाता है। खेतों में पीली सरसों फैलती है, खेत पीले ही पीले दिखाई देते हैं, गेहूं पर नई बालियां आती हैं, पीली ही दिखाई देती हैं। और ऐसे ही पीला लोग पीले परिधान पहनते हैं, पीले कपड़े पहनते हैं, पीले भो-, पकवान बनाए जाते हैं। ये सब पीला रंग Vasant Panchami के साथ जुड़ा है, क्योंकि पीला हमारे उत्थान का प्रतीक है, हमारे ऊपर जाने का प्रतीक है, हमारे नएपन का प्रतीक है। और इस प्रतीक के साथ ही हम आगे बढ़ें। इन्हीं शब्दों के साथ Vasant Panchami हम सबके लिए सुख लाए, समृद्धि लाए, हम सबके अंदर मन, वचन और कर्म में माँ सरस्वती नई स्फूर्ति, नया उल्लास, नई उमंग और नया यौवन भरे। और ऐसी कामना करते हुए जितनी अच्छी प्रार्थना शशि जी ने की, निश्चित रूप से माँ शारदे की जो प्रार्थना है वो अगर उसका एक एक शब्द हम सुने तो वो यदि एक एक शब्द हमारे लिए ठीक से घटित हो जाए तो हमारे जीवन का रूपांतरण हो सकता है, हमारे जीवन में आत्मक्रांति घट सकती है। प्योरली प्योरली Vasant Panchami का जो दिन है वो हम सब के लिए एक पूर्ण उमंग का, पूर्ण उल्लास का, और इस उल्लास के साथ हम अपने शहीदों के बलिदान को ना भूलें, अपने इतिहास को ना भूलें, अपने पुराणों को ना भूलें, अपनी संस्कृति को ना भूलें, अपने संगीत को ना भूलें। केवल सातों सुरों का संगीत नहीं, जो हमारे अंदर का संगीत है, जो ढूंढता रहता है उस ब्रह्म के संगीत को, उस नाद को, जो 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 ध्वनि इस दुनिया में गूंजती रहती है और जिसे ओम का स्वर कहा है, कहते हैं इस प्रणव मंत्र की, इस ओम की उत्पत्ति भी Vasant Panchami के दिन हुई थी। अंतिम बात, सूर्यकांत निराला जो बहुत बड़े साहित्यकार हुए, बहुत बड़े कवि हुए, उनका भी जन्मदिन इसी दिन हुआ था, Vasant Panchami के दिन। और निराला जी की दो कविता की पंक्तियां ना सुनाऊं तो ये आज का लेक्चर पूरा नहीं हो सकता। और अटल बिहारी वाजपेयी जी जो भारत के प्रधानमंत्री थे, उन्होंने भी बसंत पर एक छोटी सी कविता चार लाइनों की लिखी। उन्होंने लिखा, टूटे हुए तारों से, टूटे हुए तारों से फूटे बसंती स्वर, पत्थर की छाती में उग आया नव अंकुर। यानी पत्थरों में भी नए अंकुर बसंत में उग आते हैं। झरे सब पीले पत्ते, जितने पीले पड़ गए यानी जो बेकार हो चुके हैं, झड़े सब पीले पात, कोयल की कुहुक रात, प्राचीन में, प्राचीन में यानी प्राचीन में अरुणिम को देख पाता हूँ, गीत नया गाता हूँ, गीत नया गाता हूँ। ये अटल बिहारी वाजपेयी जी ने लिखा। और फिर राम की शक्ति पूजा जो सूर्यकांत निराला ने लिखी, उन्होंने लिखा, सहसा नभ में, सहसा नभ में अंजना रूप का हुआ, हुआ उदय। सहसा नभ में अंजना यानी हनुमान जी की मदर, सहसा नभ में अंजना रूप का हुआ उदय, बोली माता, बोली माता यानी बोली अंजना, तुमने रवि को जब लिया निगल, तुमने रवि को जब लिया निगल, तब नहीं बोध था तुम्हें, रहे बालक केवल। तब तुम केवल बालक थे, तुम्हें बोध नहीं था जब तुमने सूर्य को निगल लिया था। यह वही भाव कर रहा तुम्हें व्याकुल रह रहे, वही भाव तुम्हें बार बार व्याकुल कर रहा है। यह लज्जा की बात है कि मां सहती सह सहे। यह महाकाश है जहां वास शिव का निर्मल, पूजते जिन्हें श्री राम उसे ग्रसने को तू चल। क्या नहीं कर रहे तुम अनर्थ। कि मां कहती है कि जिस भोले शंकर को, जिस शिवजी को।
राम भी पूजते हैं, तो क्या उस सूर्य को निगलने चलेगा जिस सूर्यवंशी राम है, जिस सूर्य के प्रतीक पूजते जिन्हें श्री राम उसे ग्रसने को चल, क्या नहीं कर रहे तुम अनर्थ, सोचो मन में, सोचो मन में, क्या दी आज्ञा ऐसी रघुनंदन। यानी माँ ये कह रही है कि तू ये सोच कि ये आज्ञा क्या तुझे रघुनंदन ने दी है, क्या गुरु ने दी है। तो हम भी अपने जीवन में जब भी कोई कार्य करने लगे तो हमेशा सोचें कि गुरु आज्ञा क्या है, माता पिता की आज्ञा क्या है, हमारे बड़ों की आज्ञा क्या है, उसके अनुसार चलने का भी पर्व Vasant Panchami है। Vasant Panchami भारत में शिक्षा आरंभ का दिवस है। जितने भी बच्चों के शिक्षा शुरू के संस्कार होते थे, शिक्षा आरंभ संस्कार होते थे, वो Vasant Panchami के दिन ही होते थे। इसलिए पहले जो भारत में जब तक्षशिला और नालंदा अपने पीक पर थे, तो उन दिनों में शिक्षा के सत्र का आरंभ भी Vasant Panchami से होता था। हम भी अपने एक नए सत्र का आरंभ Vasant Panchami से करें, नए नए फॉर्मेट में, जिसे हमारी प्रिंसिपल मैडम बताएंगी, उसके अनुसार आगे चलेंगे। Thank you very much for listening me patiently.